Hello friends, welcome to Quant Study. आज हम करने जा रहे हैं हमारे मैथ्स में जो हमारा चैप्टर है प्रॉफिट एंड लॉस, उसका पार्ट फोर। और आज के पार्ट में हम शुरू करेंगे हमारे डिस्काउंट और एमआरपी के कंसेप्ट। ठीक है, शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब करें। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। सो शुरू करते हैं आज का कंसेप्ट। डिस्काउंट समझने से पहले आपको समझना ज़रूरी है कि एमआरपी क्या होता है। एमआरपी होता है ना मैक्सिमम रिटेल प्राइस। हर जो भी आप प्रोडक्ट लोगे उस पर आप देखना हर जगह एमआरपी मेंशन होता है। तो एमआरपी होता क्या है, देखिए यहाँ पर मैंने लिखा है suppose a shopkeeper bought a perfume for rupees one thousand. Shopkeeper ने खरीदा यानी रुपीज़ वन थाउजेंड हुए उसकी सीपी, शॉपकीपर की सीपी, ठीक है, फ्रॉम ए फैक्ट्री। चलो ठीक है। The rate printed on the perfume would be higher than one thousand. जो एमआरपी होता है वही होता है रेट प्रिंटेड, वो हमेशा थाउजेंड से ज़्यादा होगा। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि शॉपकीपर ने करना है बिजनेस, और अगर वो एमआरपी वन थाउजेंड ही होगा, जितना शॉपकीपर ने फैक्ट्री से खरीदा उतना ही होगा, तो वो तो कुछ प्रॉफिट कर ही नहीं पाएगा। तो इतना एफर्ट्स मारने का फ़ायदा क्या हुआ? इसीलिए एमआरपी जो होगा हमेशा सीपी से ज़्यादा होगा। एमआरपी प्रिंटेड होता है तो शॉपकीपर उस एमआरपी पे कुछ प्रॉफिट गेन करता है। अब सपोज कर लीजिए कि एमआरपी है पंद्रह सौ, तो हमने यहाँ पे लिख दी एमआरपी है हमारी रुपीज़ पंद्रह सौ। अब देखिए, अब शॉपकीपर के पास पंद्रह सौ का एज आ गया, ठीक है। किसी को नहीं पता कि वो थाउजेंड रुपीज़ का खरीद के लाया है, कोई कस्टमर नहीं होता जिसको पता होता है कि उसने कितने का प्रोडक्ट खरीदा शॉपकीपर ने। कस्टमर को बस इस, इतना लेना देना होता है कि वो कितने का खरीदेगा शॉपकीपर से, ठीक है। तो एम अब उसके पास, शॉपकीपर के पास दो ऑप्शन है, या तो वो उसको एमआरपी ही पे ही बेच दे, यानी पंद्रह सौ का पंद्रह सौ बेच ले और जो पाँच सौ रुपीज़ का होगा वो उसका प्रॉफिट आ जाएगा, या फिर वो जब कोई भी नई शॉप खुलती है वो क्या करते हैं, अपना कस्टमर का बेस बनाना शुरू करते हैं, यानी कस्टमर के साथ इंटरेक्शन, उसे अपना रेगुलर कस्टमर बनाने की कोशिश करते हैं। तो वो क्या करते हैं, अपने कस्टमर को डिस्काउंट देना शुरू कर देते हैं। सपोज करो उसने आपको दिखाया कि देखो सर, आप जो प्रोडक्ट लेने वाले हो ये पंद्रह सौ रुपीज़ इसकी एमआरपी है, मैं आपको इस पर हंड्रेड रुपीज़ ऑफ कर देता हूँ, ठीक है। आपको भी फ़ायदा हो गया, आपको हंड्रेड रुपीज़ ऑफ हो गए, ठीक है। उसको भी फ़ायदा हो गया क्योंकि उसने तो हज़ार के ऊपर अभी भी चार सौ रुपये कमा ही लिए जब उसने चौदह सौ का आपको प्रोडक्ट बेचा। तो यही चीज़ जो होती है M R P minus C P, ये बन जाता है शॉपकीपर का प्रॉफिट, ठीक है। एम आर पी है पंद्रह सौ, सी पी थी हमारी हज़ार, तो अगर वो एम आर पी पे ही बेचेगा अपना प्रोडक्ट तो उसका प्रॉफिट ये आ जाएगा। अगर वो एमआरपी पे हंड्रेड रुपीज़ का डिस्काउंट दे देता है तो एमआरपी की जगह आ जाएगा एसपी। तो एसपी माइनस सीपी तो आपने पहले भी पढ़ा है कि प्रॉफिट होता है, ठीक है। देखिए अब मैं एक एग्जाम्पल के साथ बता देता हूँ। जैसा कि मैंने पहला केस बताया आपको कि वो एमआरपी पे ही अपना प्रोडक्ट बेच देगा। जब एमआरपी पे अपना प्रोडक्ट बेचेगा तो एमआरपी ही हो जाएगी उसकी एसपी। अब उसने 1500 का एमआरपी था, 1500 में ही बेच दिया, यानी उसने ज़ीरो रुपीज़ का डिस्काउंट दिया। डिस्काउंट उसने एक भी रुपए का नहीं दिया, तो उसका प्रॉफिट हो गया पूरा पूरा 500 रुपये। ठीक है, वहीं अगर वो अपना कस्टमर बेस बना रहा है और एक बंदे को सौ रुपये का डिस्काउंट दे देता है, एमआरपी थी 1500, उसने सौ रुपये का डिस्काउंट दिया, यानी उसकी एसपी हो गई 1400। ठीक है, एसपी हो गई 1400। हमें लग रहा है कि हमें सौ रुपये का डिस्काउंट मिल गया, हम खुश हैं। शॉपकीपर को पता है कि उसने अभी भी चार सौ रुपया ऊपर करके सामान बेचा है, तो उसको अभी भी चार सौ रुपये का डिस्काउंट हो रहा है। तो बेसिकली डिस्काउंट हुआ क्या? डिस्काउंट हुआ MRP minus SP. MRP आ गई वो जो प्रिंटेड रेट है, उसमें से उसने कितने का बेचा, उसने चौदह सौ का बेचा ना पंद्रह सौ के बजाय, तो कितने का डिस्काउंट दिया? हंड्रेड रुपीज़ का। वही हो गया हमारा डिस्काउंट। तो डिस्काउंट हो गया एमआरपी माइनस एसपी। और अगर हम डिस्काउंट परसेंटेज की बात करें तो सिंपल, ये ये जो ऊपर मैंने लिखा हुआ है हंड्रेड, ये वाला हंड्रेड, ये क्या है? ये डिस्काउंट है। ये जो हमने पंद्रह सौ माइनस चौदह सौ करके निकाला ना, ये वो डिस्काउंट है, डिवाइडेड बाय एमआरपी। देखिए पहले क्या होता था, जब हम एसपीसीपी, जब सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस की बात चल रही होती थी, ऊपर आता था प्रॉफिट स्लैश लॉस, डिनोमिनेटर में आता था सीपी इंटू हंड्रेड। सीपी क्यों आता था? क्योंकि तब हम कैलकुलेशन ही सारी सीपी के बेस पे कर रहे होते थे। अब इंट्रोडक्शन हो गई है एमआरपी की, तो सीपी की जगह आएगा एमआरपी। कब? जब डिस्काउंट की बात चल रही है। मैं एक बार फिर से ये क्लियर कर देता हूँ, डिस्काउंट की बात चल रही है तो ऊपर आएगा डिस्काउंट कितना दिया, divided by MRP into hundred. Profit या फिर लॉस की बात चल रही है तो ऊपर आएगा profit slash loss divided by CP. इस केस में भी, यानी डिस्काउंट के केस में भी अगर उन्होंने प्रॉफिट या लॉस निकालने को बोला होगा तब भी आपने डिनोमिनेटर में सीपी लाना है। प्रॉफिट या लॉस आया तो यानी आप सीपी पे काम करोगे, डिस्काउंट आया यानी आप एमआरपी पे काम करोगे। सिंपल, कंफ्यूज मत होना इन दो चीजों पे। डिस्काउंट आया तो डिनोमिनेटर में एमआरपी, प्रॉफिट या लॉस आया तो डिनोमिनेटर में सीपी। ठीक है, डिस्काउंट परसेंटेज में हमने वही कर दिया, ये आया डिस्काउंट, डिनोमिनेटर में सीपी और हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया, हमारी डिस्काउंट परसेंट आ गई। तो जब हमने एम आर की, एमआरपी की वैल्यू डाली, हमारा बन गया hundred divided by fifteen hundred into hundred, ये दोनों जीरो गए, हंड्रेड डिवाइडेड बाय फिफ्टीन, जो भी आप कैलकुलेशन वगैरह करोगे आपका वो डिस्काउंट परसेंट आ जाएगा इस पे। ठीक है, सो अभी तक हम बात कर रहे थे डिस्काउंट की, उसमें आया था सिर्फ एमआरपी, डिस्काउंट की बात चल रही थी तो एमआरपी। अब आपको क्वेश्चन ऐसे भी आ सकते हैं जिसमें डिस्काउंट भी दिया हो और प्रॉफिट भी दिया हो, तो उसमें आपको ध्यान रखना है जो चीज़ मैंने आपको पहले एक्सप्लेन की, डिस्काउंट परसेंट में डिनोमिनेटर में आएगा एमआरपी और प्रॉफिट या फिर लॉस में डिनोमिनेटर में आएगा सीपी। ये चीज़ कभी भी मिक्स मत करना, इसको अच्छे से याद रखना। तो देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। हमारे पास सीपी है हज़ार, एमआरपी है पंद्रह सौ, एसपी है चौदह सौ। पहली चीज़ हम निकालते हैं डिस्काउंट। डिस्काउंट कितने का मिला? पंद्रह सौ का एमआरपी था, उसने क्या कहा, उसने कहा मैं चौदह सौ का बेच देता हूँ, यानी उसने सौ रुपीज़ का डिस्काउंट दिया। तो डिस्काउंट परसेंटेज क्या आ गई, सौ divided by M R P. M R P क्या है हमारे पास? एम आर पी है हमारे पास पंद्रह सौ इंटू सौ, तो हमारे पास आ गया सौ डिवाइडेड बाय पंद्रह which is equals to twenty by three percent. ये था डिस्काउंट। अब देखते हैं प्रॉफिट हुआ है या फिर लॉस हुआ है। प्रॉफिट और लॉस किस पे कैलकुलेट होता है? हमेशा सीपी पे। सीपी थी हमारी हज़ार, एसपी है हमारी चौदह सौ, प्रॉफिट हुआ है उसको चार सौ का, प्रॉफिट परसेंटेज आ गई चार सौ डिवाइडेड बाय सीपी। ठीक है, प्रॉफिट की बात चल रही है या फिर लॉस की बात चल रही है तो डिनोमिनेटर में आएगा सीपी। चार सौ डिवाइडेड बाय सीपी, हज़ार सीपी इंटू सौ, तो हमारे पास चालीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। अभी भी सौ रुपये का डिस्काउंट देने के बाद भी उसको चालीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। ये था प्रॉफिट या फिर लॉस का कंसेप्ट, अगर डिस्काउंट भी दिया हुआ है और प्रॉफिट और लॉस भी दिया हुआ है। आगे हम इसके बेस पे क्वेश्चन भी करेंगे जिससे आपके कंसेप्ट थोड़े और ज़्यादा क्लियर होते जाएंगे। फिलहाल आपको बस यही देखना है कि डिस्काउंट कैसे निकलेगा और प्रॉफिट या लॉस कैसे निकलेगा। आपको रटना नहीं है कि एमआरपी लिया, एमआरपी माइनस एसपी किया उससे क्या आया, सीपी माइनस एसपी किया उससे क्या आया, रटना नहीं है। आपने बस हिंदी में याद रखना है कि इतने में शॉपकीपर ने खरीदा। आपने बस क्वेश्चन को सॉल्व करते time ये सोच लेना कि आप ही शॉपकीपर हो। आपने इतने में प्रोडक्ट खरीदा, इतना आपने रेट उसका ऊपर किया और इतने में बेच दिया। आपका प्रॉफिट किस पे कैलकुलेट होगा? जितने पे आपने खरीदा। डिस्काउंट जो आपने उसको कस्टमर को दिया वो कितने पे कैलकुलेट होगा? जितना आपने प्राइस ऊपर बनाई हुई थी, क्योंकि डिस्काउंट आपने कस्टमर को बना के दिखाना होता है कि देख भाई मैं तेरे को इतने का डिस्काउंट दे रहा हूँ। तो ने, आपने कस्टमर को ये नहीं बताना होता कि हमारा इसमें कितना फ़ायदा हो रहा है। आपने बस कस्टमर को ये दिखाना होता है देख भाई मैंने तेरे को कितना डिस्काउंट दिया, अब तू मेरा रेगुलर कस्टमर बन जा। ठीक है, सो आ गया हमारे पास क्वेश्चन। पहली एग्जांपल आ रही है, डिस्काउंट है दस परसेंट का, एमआरपी और एसपी पे हमें रेशियो बतानी है। अब दस परसेंट की वैल्यू क्या होती है? वन बाय टेन। अब डिस्काउंट में मैंने आपको क्या कहा, कैलकुलेशन होती है सारी एमआरपी पे। तो अगर हम प्रॉफिट एंड लॉस में वन बाय टेन को डिनोमिनेटर को सीपी लेते थे, तो डिस्काउंट में वन बाय टेन में डिनोमिनेटर को हम एमआरपी लेंगे। अब डिस्काउंट क्या हो रहा है, आप हमेशा डिस्काउंट में पैसा कम कर रहे हो, जो भी पैसा है आप कम कर रहे हो ना, ताकि कस्टमर को लगे कि उसको पैसा कम देना पड़े आपको। तो ये जो ऊपर होगा ये होगा डिस्काउंट, और एसपी आपकी हमेशा निकलेगी एमआरपी माइनस डिस्काउंट, क्योंकि कस्टमर को अगर कम आपको पैसा देना पड़ेगा कोई सामान खरीदने के लिए, तभी वो आपके पास बार बार आएगा और कस्टमर को आप पे ट्रस्ट हो गया कि आप सस्ता सामान बेचते हो। तो एसपी होगी एमआरपी माइनस डीएस। इस चीज़ को आप ऐसे याद कर लो जैसे discount is equals to loss. ये होता नहीं है, आपको बस याद रखना है ताकि आप इन चीज़ों को लिखने में कंफ्यूज ना हो। डिस्काउंट अगर लॉस के बराबर होगा तो टेन परसेंट डिस्काउंट हम टेन परसेंट लॉस मान ले। लॉस में क्या होता है, ये तो सीपी ही रहती है और ये बन जाता है लॉस, तो एसपी क्या होती है, सीपी माइनस लॉस ना। वैसे ही चीज़ हमने की, सीपी की जगह हमने दे दिया एमआरपी, लॉस की जगह हमने दे दिया डिस्काउंट। डिस्काउंट का मतलब ये नहीं है कि आपको हमेशा लॉस होगा, ये मैं जस्ट आपको एक एग्जाम्पल बता रहा हूं कि आप कंफ्यूज ना हो जाओ, उसके लिए मैं बता रहा हूं, ठीक है। अगर आप बिना इस एग्जाम्पल के भी सीख चुके हैं तो आपको इस एग्जाम्पल पे को देखने की जरूरत नहीं है, इससे आप कंफ्यूज भी हो सकते हो। मैं जस्ट रिलेट करने के लिए ये एग्जाम्पल बता रहा हूँ, ठीक है। एसपी आ गई हमारी एमआरपी माइनस डिस्काउंट, एमआरपी है हमारी टेन, डिस्काउंट है हमारा वन, एसपी आ गई हमारी नाइन। तो बेसिकली हमारी एमआरपी इज टू एसपी की रेशियो बन गई टेन इज टू नाइन. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। डिस्काउंट है हमारा 14.28 परसेंट का, 14.28 होता है हमारा सेवन, ये है एमआरपी, ये है डिस्काउंट, एसपी हो गई seven minus one is equals to six, तो एमआरपी इज टू एसपी की रेशियो आ गई सेवन इज टू सिक्स, ठीक है। अब हम इसमें इंट्रोड्यूस कर रहे हैं सीपी। अगर सीपी की इंट्रोडक्शन हुई है तो यानी प्रॉफिट या लॉस भी इंट्रोड्यूस हो गई होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर भी प्रॉफिट की इंट्रोडक्शन हुई है, यहाँ पर भी प्रॉफिट की इंट्रोडक्शन हुई है। अब हम इन क्वेश्चन को करना शुरू करते हैं। अब देखिए, एक प्रोडक्ट को आप जितने पे बेच रहे हो वो एसपी सेम रहेगी, ठीक है, एमआरपी में के लिए भी और सीपी के लिए भी। जैसे मैंने आपको बताया था कि सीपी थी हज़ार, एमआरपी थी पंद्रह सौ, एसपी थी चौदह सौ। तो इसी एसपी पे हमने डिस्काउंट भी कैलकुलेट किया था, इसी एसपी पे हमने प्रॉफिट भी कैलकुलेट किया था। तो आप देख सकते हो कि अगर इन तीनों रेशियोज को पे हमें काम करना है, अगर हम एसपी को कॉमन कर दें तो हम अपना एमआरपी, सीपी और एसपी की रेशियो निकाल सकते हैं। क्योंकि देखिए एमआरपी और एसपी का एक रिलेशन बनता है जो कि डिस्काउंट के थ्रू हम निकाल सकते हैं। एसपी और सीपी का एक रिलेशन बनता है जो कि हम प्रॉफिट या फिर लॉस के थ्रू निकाल सकते हैं। दोनों में एसपी कॉमन होगी, तो अगर हम एसपी कॉमन ले लेंगे हमारे पास एमआरपी, एसपी, सीपी की रेशियो आ जाएगी आराम से। अब मैं ये चीज़ आपको क्वेश्चन में करके दिखाता हूँ। देखिए टेन परसेंट का डिस्काउंट है यानी one by ten, MRP आ गई आपकी टेन, एसपी आ गई आपकी नाइन। वहीं प्रॉफिट है ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का यानी वन बाई एट, सीपी आ गई आपकी एट और प्रॉफिट हो रहा है तो एसपी आ गई आपकी नाइन। आप देख सकते हैं एसपी इधर भी नाइन है, एसपी इधर भी नाइन है, तो, तो आपकी एसपी हो चुकी है कॉमन। आपकी MRP is to SP is to CP आ जाएगी ten is to nine is to eight. इसका मतलब क्या है कि आपने एक प्रोडक्ट एट यूनिट्स का खरीदा, उसकी एमआरपी आपने दो यूनिट से बढ़ा दी, फिर एक यूनिट का डिस्काउंट दे दिया और बेच दिया नाइन का, उसके बावजूद भी आपको वन यूनिट का प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, 14.28% का डिस्काउंट मिल रहा है यानी one by seven. M R P आ गई हमारे पास सेवन, एस पी आ गई हमारे पास सिक्स, प्रॉफिट हो रहा है नाइन पॉइंट जीरो नाइन परसेंट का यानी वन बाई इलेवन। सी पी आ रहा है हमारा इलेवन, ये आ रहा है हमारा प्रॉफिट, तो एस पी आ गया हमारे पास बारह। यहाँ पर है छः, यहाँ पर है बारह, तो हम छः को बारह बना देते हैं। इस इक्वेशन को हमने टू से मल्टीप्लाई कर दिया। एमआरपी आ गया हमारे पास चौदह, एसपी आ गया हमारे पास बारह, और जहां बारह एसपी था वहां सीपी क्या था, सीपी था हमारे पास ग्यारह। तो MRP is to SP is to CP की रेशियो आ गई चौदह इज टू बारह इज टू ग्यारह। ठीक है, इस तरीके से हम अपने क्वेश्चन को निकालते हैं। एमआरपी और एसपी में रिलेशन बनेगा डिस्काउंट के थ्रू, सीपी और एसपी में रिलेशन बनेगा प्रॉफिट या लॉस के थ्रू। एसपी को हम दोनों में कॉमन कर देंगे, सीपी, एमआरपी और एसपी का रिलेशन आ जाएगा। ठीक है, सो ये रहा पहला क्वेश्चन, इसको करते हैं सॉल्व। इसके बेसिस पे आपके सारे जो डाउट्स होंगे वो क्लियर हो जाएंगे। सीपी है आर्टिकल का 500, उसको प्रॉफिट हुआ है 10% का, फिलहाल इतना ही देखते हैं। उसको प्रॉफिट हुआ 10% का, 500 का 10% होता है 50, प्रॉफिट हुआ तो ऐड करेंगे 550 आ गई हमारी SP. Even after selling it at a discount of 45%, 45% का डिस्काउंट दिया है, यानी कि 45 अपॉन हंड्रेड, फाइव ट्वेंटी, फाइव नाइन ज़ा। अगर हमारी एमआरपी है 20 तो हमारी एसपी होगी 20 minus nine which is equals to eleven. SP यहाँ पर हमारी आ रही है 550 रुपीज़, यहाँ पर आ रही है हमारी 11 यूनिट, हम कंपेयर कर लेंगे। 11 यूनिट की वैल्यू है 550, 1 यूनिट की वैल्यू आ गई 50, तो हमारा एमआरपी क्या है 20 यूनिट्स, 50 इंटू ट्वेंटी करेंगे तो 1000 आ जाएगा हमारा एमआरपी। इन्होंने पूछा है वही MRP of an article is rupees one thousand, option C. So अभी तक हमारा कंसेप्ट चल रहा था एमआरपी डिस्काउंट और, अ, एसपी का। ये था नॉर्मल डिस्काउंट जब उन्होंने परसेंटेज में आपको दिया हुआ था। आगे आपको ऐसे डिस्काउंट भी दिए जा सकते हैं जैसे कि buy X get Y free. आपने बड़ी बार ऑफर्स देखे होंगे ना, जैसे buy one get one free, ठीक है। ये भी एक तरीके का डिस्काउंट ही होता है कि आपने एक चीज़ खरीदी उसके साथ आपको एक चीज़ मुफ्त मिल गई। अब ऐसे क्वेश्चंस को कैसे करना है, सबसे पहले देखते हैं हम हमारी पहली example, buy one get one free. देखिए अब मैं यहाँ पर आपको एक चीज़ बता रहा हूँ, आपने बाय किया यानी आपने इसके लिए पेमेंट की, आपको फ्री मिला, यानी यही जो आपको फ्री मिल रहा है आपके लिए यही एक तरीके का डिस्काउंट होगा। ठीक है, पहले वाले क्वेश्चन में आपने कितने की पेमेंट की? एक की। फ्री कितना मिला? एक। अब डिस्काउंट परसेंटेज निकालनी हो तो आपने, आपको जो फ्री मिल रहा है वही आपका डिस्काउंट है। डिस्काउंट कितना हुआ? एक। टोटल जो शॉपकीपर है उसने कितनी आइटम्स बेची? उसने एक वो वाली बेची जिसकी आपने पेमेंट की और एक उसने मुफ्त वाली आपको दे दी, तो उसने टोटल आइटम्स निकालनी अपनी दो, इंटू हंड्रेड करेंगे तो फिफ्टी परसेंट आ जाएगा आपका पहले वाले क्वेश्चन का डिस्काउंट। सिमिलरली सेकंड देखते हैं, buy three get one free, सीधा डिस्काउंट परसेंट की बात करते हैं। फ्री कितने मिल रहे हैं? जो फ्री मिल रहे हैं वही आपका डिस्काउंट है। एक मिल रहा है आपको फ्री, टोटल आइटम्स बिक रही हैं एक फ्री वाली तीन जिनकी पैसे देके आपने पेमेंट की है, तो टोटल आइटम बिक रही हैं चार इंटू हंड्रेड, तो आपका आ गया ट्वेंटी फाइव परसेंट का डिस्काउंट सेकंड वाले केस में। थर्ड केस देखते हैं, दो आइटम मिल रही हैं फ्री, टोटल पांच आइटम्स हैं, इंटू हंड्रेड करेंगे चालीस परसेंट का आपको मिल रहा है थर्ड वाले में डिस्काउंट। क्या किया हमने, ऐसे बता देता हूँ, डिस्काउंट ऐसे वाले क्वेश्चंस में कैसे निकलेगा। फ्री आपको कितना मिल रहा है डिवाइडेड बाय टोटल सेल कितनी हुई है इंटू हंड्रेड, आपका डिस्काउंट परसेंट ले आएगा। ठीक है, अब आ रहा है हमारा कंसेप्ट सक्सेसिव परसेंटेज का। सक्सेसिव परसेंटेज क्या होती है? बड़ी बार आपने देखा होगा, आप शॉप के बाहर जाते हो तो आपको दिखता है कि seventy percent discount plus thirty percent discount. आप कंफ्यूज हो जाते हो कि सेवेंटी परसेंट का डिस्काउंट है प्लस थर्टी परसेंट का डिस्काउंट, यानी हंड्रेड परसेंट का डिस्काउंट हो गया ये तो, यानी आपको प्रोडक्ट फ्री में मिल रहा है। पर क्या ऐसा होता है? कभी आपने कोई प्रोडक्ट दुकान पर जाके खरीदा है तो आपको वो फ्री में मिला है? ऐसा कभी नहीं होता। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि कोई एक प्रोडक्ट है, उस प्रोडक्ट की सीपी पे पहले या फिर एमआरपी पे, जैसा भी डिस्काउंट की बात चल रही है तो एमआरपी ही होगी, डिस एमआरपी पे पहले सत्तर परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, जो एसपी बचेगी उस पे तीस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। ठीक है, अभी मैं एक एग्जांपल देकर बताता हूँ। सपोज कर लीजिए आप एक परफ्यूम लेने गए, उसकी कॉस्ट थी हज़ार रुपये, उन्होंने कहा सत्तर परसेंट प्लस तीस परसेंट डिस्काउंट है। ठीक है, तो पहले वो क्या करेंगे, इस पे सत्तर परसेंट का डिस्काउंट लगाएंगे, यानी कि सात सौ रुपीज़ वो आपको ऑफ कर देंगे। सात सौ रुपये उन्होंने ऑफ कर दिए तो बची कितनी प्राइस? तीन सौ रुपीज़। फिर उन्होंने कहा कि इन तीन सौ रुपीज़ पे भी वो तीस परसेंट का ऑफ लगाएंगे। तीन सौ रुपीज़ में तीस परसेंट का ऑफ लगाया, यानी उसने नब्बे रुपये ऑफ कर दिए। आपके लिए कितने बचे? आपके लिए बचे दो सौ दस रुपीज़। अब देखिए, एम आर पी थी आपकी हज़ार, दो डिस्काउंट लगे जो दिखने में हंड्रेड परसेंट बन रहे थे पर हंड्रेड परसेंट थे नहीं, दो डिस्काउंट लगे तो आपकी एस पी बन गई दो सौ दस रुपये। तो कितने रुपीज़ का यहाँ पर डिस्काउंट दिया जा रहा है?
सेवन हंड्रेड एंड नाइन्टी रुपीज़ का आपको यहाँ पर डिस्काउंट मिल रहा है। तो डिस्काउंट की परसेंटेज क्या होगी, seven hundred ninety divided by one thousand, क्योंकि वन थाउजेंड थी एम आर पी इंटू हंड्रेड। ये कटा, ये कटा, ये कटा, ये कटा, इससे ये कटा, तो 79% का आपको डिस्काउंट दिया जा रहा है, जो कि देखने में आपको 100% लग रहा था, पर सक्सेसिव डिस्काउंट का मतलब ही ये है कि एक एक करके प्रोडक्ट पे डिस्काउंट लगेगा। ये था मेथड वन। अब मैं आपको बताता हूँ मेथड टू। मेथड टू मैं ज़्यादा प्रेफर नहीं करता क्योंकि ये है फॉर्मूला बेस्ड। फॉर्मूला क्या है, किसी एक को आप एक्स ले लो, किसी एक को आप वाई ले लो। तो हमारा फॉर्मूला है x plus y minus x into y divided by hundred. X आ गया आपके पास सत्तर, वाई आ गया आपके पास तीन सौ, इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन हो जाएगी तो आएगा two one zero zero divided by hundred. इससे ये कटा, इससे ये कटा, एक सौ में से इक्कीस काटे तो सेवेंटी नाइन परसेंट का आपका पड़ेगा ओवरऑल डिस्काउंट। ठीक है, ये फॉर्मूला है, देखने में लग रहा है आपको कि ये जल्दी हो जाएगा, पर ये जल्दी कब होगा, जब आपकी टर्म्स ऐसे सेवेंटी और थर्टी की फॉर्म में होगी। फॉर एग्जांपल आपको सक्सेसिव डिस्काउंट पड़ रहा है फोर्टी फाइव परसेंट का, दूसरा पड़ रहा है थर्टी फाइव परसेंट का, तब आप क्या करोगे, फोर्टी फाइव प्लस थर्टी फाइव तो आप कर लोगे, जब minus forty five into thirty five करने की बारी आएगी तो चली जाएगी ना कैलकुलेशन बहुत बड़ी। तो इसीलिए ऐसे केसेस में मैं आपको प्रेफर करता हूं कि हम मेथड थ्री लगाएं, जो कि मैं आपको अभी बताने जा रहा हूं। मेथड थ्री में क्या है, हमारे पास सत्तर परसेंट डिस्काउंट है। मैंने आपको कहा था डिस्काउंट आपको कंपेयर करना है एक तरीके के लॉस से। एक्चुअली में लॉस नहीं होता, हमें सिर्फ याद रखना है कि माइनस होगी चीज़ें, इसलिए हमें उसको लॉस से कंपेयर करना है। सत्तर परसेंट की वैल्यू होती है seventy by hundred which is equals to seven by ten. M R P होगी हमारी टेन, सेवन होगा हमारा डिस्काउंट, तो एस पी हो जाएगी हमारी थ्री। ये आ गया सत्तर परसेंट के लिए। तीस परसेंट के लिए, तीस परसेंट होता है तीन बाय दस, एम आर पी हो गया हमारे पास दस, एस पी आ गई हमारे पास सात। ये चीज़ समझ आ गई। अब क्या करना है, हमें इनको एक साथ लिख देना है। एम आर पी लिखेंगे हम एक साइड, एस पी लिखेंगे हम एक साइड। सत्तर परसेंट के लिए दस थी एम आर पी, तीन थी एस पी, और तीस परसेंट के लिए दस थी एम आर पी और सात थी एस पी। अब हम इन्हें क्या करेंगे, इन्हें करेंगे मल्टीप्लाई। एम आर पी को मल्टीप्लाई किया आ गया सौ, एस पी को मल्टीप्लाई किया आ गया इक्कीस। तो जिसका एम आर पी सौ था उसकी एस पी थी इक्कीस, डिस्काउंट कितने का हुआ सेवेंटी नाइन रुपीज़ का। तो डिस्काउंट परसेंट क्या हो गई, seventy nine divided by hundred into hundred, इससे ये कट गया, सेवेंटी नाइन परसेंट का हो गया आपका डिस्काउंट। ये आया थर्ड मेथड, जो कि सबसे ज़्यादा एफिशिएंट मेथड है, आप किसी पे भी अप्लाई करके देख लो। सपोज कर लीजिए पहला डिस्काउंट परसेंट मिल रहा है आपको ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का और दूसरा डिस्काउंट परसेंट मिल रहा है आपको फोर्टी फाइव परसेंट का। तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट होता है वन बाई एट के बराबर, फोर्टी फाइव परसेंट होता है नाइन बाई ट्वेंटी के बराबर। हम एम आर पी और एस पी लिख लेंगे। पहले की एम आर पी है आठ, एस पी है सात, दूसरे की एम आर पी है बीस, एस पी है ग्यारह। ये समझ आया? बीस और ग्यारह कहाँ से आया? बीस तो आपको समझ आ गया होगा, ग्यारह पे ध्यान देखने आपने ग्यारह कहाँ से आया। Twenty minus nine is equals to eleven. अब क्या करेंगे हम इनको मल्टीप्लाई, वन हंड्रेड एंड सिक्सटी आ गया ये और सेवेंटी सेवन आ गया ये। वन हंड्रेड सिक्सटी है हमारी एम आर पी, सेवेंटी सेवन है हमारा एस पी। गैप निकाल लेंगे, वन सिक्सटी में से सेवेंटी सेवन निकालने हैं, तीन आठ सात पंद्रह, एटी थ्री रुपीज़ का हो रहा है डिस्काउंट, ठीक है, रुपीज़ नहीं एक्चुअली यूनिट्स, 83 यूनिट्स का हो रहा है डिस्काउंट। तो डिस्काउंट परसेंटेज क्या हो जाएगी, 83 divided by M R P into hundred, ये गया। तो अब देखिए सिक्सटीन फाइव ज़ा ऑलमोस्ट एटी होता है, तो फाइव पॉइंट समथिंग आपका जो भी आंसर होगा, जब आप इससे मल्टीप्लाई कर लोगे तो आपको पता चल जाएगा अराउंड फिफ्टी पॉइंट समथिंग का डिस्काउंट दिया जा रहा है। कब? जब हमारी एक डिस्काउंट था 12.5% और दूसरा डिस्काउंट था 45%, तो हमारा ओवरऑल डिस्काउंट आ रहा है 50 पॉइंट समथिंग। तो ये था एक तरीका जिससे आप सारे जो जितने भी सक्सेसिव परसेंटेज है, दो हो, तीन हो, चार हो, जितनी भी सक्सेसिव परसेंटेज दी हो आपको, आप वो चीज़ सॉल्व कर सकते हैं। आपको बस मल्टीप्लिकेशन करनी है एमआरपी की, मल्टीप्लिकेशन करनी है एसपी की, जो गैप होगा वो होगा हमारा डिस्काउंट, एंड देन खत्म। सो आ गया क्वेश्चन। अब हम अपने क्वेश्चन शुरू करेंगे। क्वेश्चन आ गया, एक सिंगल डिस्काउंट निकालना है जिसको तीन सक्सेसिव डिस्काउंट्स को कन्वर्ट करके हमें एक सिंगल डिस्काउंट मिलाना है। पहली चीज़ फाइव परसेंट आ गया, one by twenty, M R P लिखा हमने, एस पी लिखा, ट्वेंटी आ गई एम आर पी, एस पी आ गई उन्नीस। सेकेंड चीज़ दस परसेंट की बात चल रही है, दस परसेंट होता है वन बाई टेन, तो एम आर पी आ गई हमारी टेन, एस पी आ गई नाइन। ट्वेंटी परसेंट होता है one by five, M R P आ गई हमारी फाइव, एस पी आ गई हमारी फोर। अब कर लेते हैं इनको मल्टीप्लाई, ट्वेंटी टेन ज़ा टू हंड्रेड, फाइव ज़ा वन थाउजेंड, ये आ गई हमारी एम आर पी। अब इस वाले को करते हैं, नाइनटीन नाइन ज़ा, आप इसको ऐसे कर सकते हैं nineteen into ten minus one, one ninety minus nineteen, one ninety में से अगर आप बीस काटोगे तो आएगा एक सौ सत्तर, उसमें एक ऐड कर दो वन सेवेंटी वन इंटू फोर, ये वाला फोर, ठीक है, इंटू फोर करोगे तो आपके पास आ जाएगा फोर वन ज़ा four, seven six, six eighty four. तो सिक्स एटी फोर आ गई आपकी एस पी, हज़ार थी आपकी सी पी। डिस्काउंट कितने का दिया? डिस्काउंट दिया जा रहा है यहाँ पर तीन सौ सोलह का, तो डिस्काउंट परसेंट क्या होगी, तीन सौ सोलह divided by M R P into सौ, थर्टी वन पॉइंट सिक्स परसेंट आ गया आपका आंसर, ठीक है। ऐसे करना है, एम आर पी हमने एक जगह लिखी, एस पी हमने एक जगह लिखी, मल्टीप्लाई किया, एम आर पी आ गई टोटल, एस पी आ गई टोटल, और एम आर पी से आपने जब एस पी को काटा डिस्काउंट आ गया, divided by M R P into सौ आ गई आपकी डिस्काउंट परसेंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, M R P of article is sixty four hundred. इस बार हमें एम आर पी दी हुई है, What price it will be sold after three discounts, हमें ये, ये, ये दिए हुए हैं। पहला डिस्काउंट है 12.5% यानी one by eight, M R P आ गई हमारे पास एट, एस पी आ गई हमारे पास सेवन। सेकंड डिस्काउंट आ गया हमारा वन बाई टेन का, एम आर पी आ गई हमारे पास टेन, एस पी आ गई हमारे पास नाइन। थर्ड डिस्काउंट आ गया हमारा वन बाई फोर का, एम आर पी आ गई फोर, एस पी आ गई हमारे पास थ्री। मल्टीप्लाई कर देंगे तो एम आर पी हमारे पास आ रहा है eight into ten into four, eight four ज़ा thirty two, thirty two into ten three twenty. और एस पी आ रहा है हमारे पास, अ, seven into nine into three, seven three ज़ा ट्वेंटी वन इंटू नाइन, दो सौ दस माइनस इक्कीस, which is equals to one eighty nine. अब उन्होंने क्वेश्चन में कहा है कि एस पी क्या होनी चाहिए, यानी इस 189 यूनिट्स की हमें वैल्यू निकालनी है। कैसे निकलेगी? सबसे पहले हमने देखा क्वेश्चन में एम आर पी की एग्जैक्ट वैल्यू है सिक्सटी फोर हंड्रेड, एम आर पी की हमारे यूनिट्स में वैल्यू है 320, तो 320 को हम 6400 से कंपेयर करेंगे, 1 की वैल्यू आ जाएगी 20। उन्होंने कहा है कि, अ, एस पी बताओ, सोल्ड का मतलब एस पी, यानी 189 की वैल्यू निकालनी है। 1 की वैल्यू है 20, तो, अ, 189 की वैल्यू होगी 20 into one eighty nine which is equals to three seven eight zero, हमारा ऑप्शन बी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। A shopkeeper sells an item in rupees इतना, तो एस पी आ गई हमारे पास 780। आफ्टर अलोइंग डिस्काउंट ऑफ इतना, फोर्टीन टू बाई सेवन परसेंट होता है वन बाई सेवन के बराबर, यानी ये होगी एम आर पी, ये होगा डिस्काउंट, तो एस पी आ गई हमारी 6। नेक्स्ट लाइन कह रही है but he gives 3 article free on purchase of 13 article. ये फ्री वाला आ गया, तो मैंने आपको बताया था कि फ्री वाली जो होंगी, फ्री वाली कौन सी है, हमें 3 आर्टिकल्स फ्री मिल रहे हैं, तो 3 आएगा न्यूमिनेटर में, टोटल कितने आर्टिकल्स हैं 16 आएगा डिनोमिनेटर में। इसको अगर हम 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारी परसेंटेज बन जाएगी, पर हमें परसेंटेज में कन्वर्ट नहीं करा क्योंकि हमने ऑलरेडी एक परसेंटेज को फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया है, हम इसे फ्रैक्शन में ही रहने देते हैं। थ्री बाई सिक्सटीन, सिक्सटीन है एम आर पी, थ्री है हमारे डिस्काउंट, तो एस पी हो जाएगी 16 minus three which is equals to 13। यही तो लिखा है परचेज ऑफ 13 आर्टिकल, यानी आपने 13 आर्टिकल के लिए पे किया हुआ है। सो एम आर पी आ गई हमारी 7 इस वाली परसेंटेज के लिए, एम आर पी हमारी आ गई 16, अ, इस वाली लाइन के लिए, एस पी आ गई हमारी 6 इस वाली परसेंटेज के लिए, एस पी आ गई हमारी 13 इस वाली परसेंटेज के लिए। 7 को 16 से मल्टीप्लाई करोगे आपके पास आ जाएगा 112, 6 को 13 से मल्टीप्लाई कर दोगे आपके पास आ जाएगा 78। अब इन्होंने क्या पूछा है, कैलकुलेट एमआरपी, एमआरपी देखना है। अब shopkeeper sells an item for 780, ऐसा करते हैं पहले इनको रिड्यूस कर लेते हैं। अ, टू फाइव ज़ा टेन ट्वेल्व, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू नाइन ज़ा एटीन, ठीक है। 39 की वैल्यू आ गई 780, बेसिकली ये रेशियोज होती है एमआरपी और एसपी रेशियो होगी। 39 की वैल्यू आ गई 780, 1 की वैल्यू आ गई, अ, ट्वेंटी। अब उन्होंने क्या पूछा है, उन्होंने पूछा है कि बताओ एमआरपी क्या होगी। एमआरपी आपको क्या दिख रही है, 56, तो 56 इंटू ट्वेंटी करोगे आपकी एमआरपी आ जाएगी 1120। ठीक है, तो ऑप्शन बी है आपका फाइनल आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Abhay marks up his good by forty percent. अगर उसकी सीपी है 100 तो उसकी एमआरपी हो जाएगी 140 and then gave 20% discount. Discount दिया उसने 20% का, यानी एसपी हो गई आपकी 140 forty into eighty divided by hundred, fourteen eight ज़ा एक सौ बारह, एस पी आ गई आपकी 112। अब नेक्स्ट चीज़ क्या है, he also give one article free on purchase of 15 article. ओहो, तो एसपी आपकी अभी नहीं कैलकुलेट होनी थी, एसपी आपकी अभी नहीं कैलकुलेट होनी थी। पहला डिस्काउंट मिल रहा है आपको 20% का, तो one by five M R P आ गई आपकी 5, एस पी आ गया आपका 4। सेकंड डिस्काउंट क्या मिल रहा है उसको, पंद्रह की आप पेमेंट कर रहे हो, एसपी आ गई 15, टोटल आइटम्स बिक रही हैं 16 क्योंकि 15 पेमेंट वाली एक फ्री वाली, तो एमआरपी आ गई 16। अब क्या करेंगे हम, इनको थोड़ा छोटा कर लेते हैं यहीं पर। तो हमारी एमआरपी और एसपी कुछ ऐसी दिखने लगी, five into sixteen I M R P, four into fifteen I S P. इनको थोड़ा रिड्यूस कर लेते हैं क्योंकि ये रेशियोज होती हैं। फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, यानी कि एम आर पी आपके पास आई 4, एस पी आई आपके पास 3। अब देखिए इन्होंने कहा है Abhay marks up his goods by forty percent, यानी कि अगर 100 उसने लिया होता सीपी तो 140 आता उसका एमआरपी। फाइव is to seven की रेशियो में आ रहा है CP is to MRP. यहाँ पर एमआरपी है उसका 4, यहाँ पर एमआरपी है उसका 7। एमआरपी को हम कॉमन करेंगे, इसको इन टर्म्स को हम 7 से मल्टीप्लाई कर देंगे, इन टर्म को हम 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो मल्टीप्लिकेशन करने के बाद, सारा सॉल्व करने के बाद हमारी ऐसी कुछ रेशियो बनेगी एमआरपी, सीपी और एसपी की। ये चीज़ आपको खुद सॉल्व करनी है, ठीक है। अब देखिए उन्होंने कहा है गेन परसेंट, गेन परसेंट में एमआरपी का कोई काम नहीं होता, हमें सिर्फ सीपी और एसपी पे काम करना है। सीपी थी 20, एसपी है 21, यानी एक का प्रॉफिट हुआ है उसे 20 पे इंटू 100, तो उसको ओवरऑल 5% का प्रॉफिट हो रहा है। ऑप्शन सी है आपका करेक्ट आंसर। इसी के साथ हमारा प्रॉफिट एंड लॉस का पार्ट 4 भी खत्म हो जाता है। कल मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में पार्ट 5 में 5 क्वेश्चन और लेके आऊँगा, ठीक है। उससे आपका थोड़ा डिस्काउंट का कंसेप्ट और क्लियर हो जाएगा, क्योंकि है सेम ही चीज़ है, कंसेप्ट आपका सारा क्लियर हो चुका है। हम बस 5 क्वेश्चन और प्रैक्टिस करेंगे जिससे हमारी प्रैक्टिस थोड़ी ज़्यादा हो जाए। तो ख़त्म करते हैं आज का पार्ट 4। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फिर इस वीडियो और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.